इंदोर इच्छापूर रोड इस्तित चोरल नदी पर पिकनिक मनाने गए युवक की नदी में डुबने से मौत हो गई घटना के बाद म्रतक युवक का शोव दो दिन बाद चोरल नदी से भग कर पिकनिक इस्पार्ट चीडिया भढ़क इस्तित नदी में मिला खरगौन जिले के बढ़वा से करीब 15 किलोमेटर दूर पिकनिक इस्पार्ट पर दो दिन में भारी मशक्कत के बाद एक म्रतक युवक का शोव मिला है जिसके जानकारी बलवाडा पुलिस स्थाने पर पदस्त प्रधान आरक्षक राजकुमार अवस्थी ने देते हुए बताया कि ग्राम जिगडी निवासी गोतम पिता सोहन उम्र 21 वर्ष अपने अन्य साथियों के साथ 6 सितंबर को चोरल नदी पर पिकनिक मनाने गया था जहां खाना खाने के पस्चाथ मरतक यूवक नहाने के लिए नदी में गया था जहां गहरे पानी में जाने के दोरान मरतक नदी के बाहों में डूप गया जिसके सुचना बलवाडा थाने पर मिलने पर यूवक की दो दिनों से तलास जारी थी तबी दूसरे दिन मंगलवार सुभो मरतक गोतम का शोव चोरल नदी से भहकर चीडिया भढ़क इस्थित नदी में तेरता हुआ मिला बढ़वा से मुस्ताक मुंडा की रिपोर्ट इनके दोस्तों से कुछ पता चलाए कि हम आप दोस्तों सो रहे थे खाना पीना खा गए उसके पर संडे के रोच बारा बचे फोना यह एसा एसा गये हैं दो बज़े पता चला कि एक आया को गया है तो दो बज़े में वहां से तीन बज़े इंदोर से निकला हुआ घर पर आया तो दो दिन तक हम ने गूला नहीं मिला है पुलिस पर रिपोर्ट करवाई सबको तिकी काथ करवाई नी मिला वी अज मिला वह पता नहीं तो साथ में गया था ना ने गया क्या क्या उसने उसका कुछ भी निन पाद मिले यह इस तो इन मिले गाय भूने के का आप लोग तलास कर रहे था आपको मिला और फिसी कि खबर सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले